नमस्ते दोस्तों, मैं आशा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे Asha's mindful living YouTube channel पर। मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा। आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा। अब बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का Asha's Mindful Living चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और आज हम बात करने जा रहे हैं प्रोजेरिया के बारे में। प्रोजेरिया एक गंभीर जन्मशोध संक्रामक रोग है जो शारीरिक वृद्धि की गति को बढ़ाता है। यह एक अत्यंत असामान्य रोग है जिसमें बचपन से ही व्यक्ति को बुढ़ापा की तरह दिखाई देने लगता है। यह रोग बालों, त्वचा और शरीर की उच्चता में कमी का कारण बनता है। प्रोजेरिया के द्वारा प्रभावित लोगों की जीवनाशा और शारीरिक कार्यों में संकोच हो सकता है। यह रोग आमतौर पर एक अनुवांशिक मुद्रण की वजह से होता है जिसमें प्रोजेरिन नामक प्रोटीन की कमी होती है जो शरीर की वृद्धि और रिपेयर प्रक्रियाओं को नियंत्रित करता है। प्रोजेरिया एक अत्यधिक दुर्लभ रोग है और अब तक इसका सटीक उपचार नहीं है। इसके बावजूद प्रोजेरिया से प्रभावित लोगों के लिए सहायता, समर्थन और ज्ञान उपलब्ध है ताकि वे अपनी जीवन शैली को सुधार सकें और अपनी समस्याओं का सामना कर सकें। प्रोजेरिया के कारण जेनेटिक मुद्रण त्रुटि। प्रोजेरिया विकास प्राप्त कारणों में से एक है जो जेनेटिक मुद्रण त्रुटि के कारण होती है। इसमें हार्मोनिक मुद्रण और विशेष ग्रोथ कारकों में त्रुटि होती है जिससे शारीरिक और मानसिक वृद्धावस्था तेजी से बढ़ती है। जीन म्यूटेशन प्रोजेरिया के कुछ रूप जीन म्यूटेशन के कारण होते हैं। इसके लिए विभिन्न जीनों में म्यूटेशन होती है जो वृद्धि के लिए जिम्मेदार होते हैं। टेलोमेर और टेलोमेरेस। प्रोजेरिया में टेलोमेर डीएनए के चरणबद्ध संरचनात्मक भाग की अनियंत्रित घटना होती है जो शारीरिक वृद्धि को नियंत्रित करती है। यह एक टेलोमेरेस के कमी के कारण हो सकता है जो शारीरिक वृद्धि में बाधाएं उत्पन्न करता है। डीएनए की अवरोधन। प्रोजेरिया में डीएनए की संशोधन क्षमता में कमी होती है जो रिपेयर प्रक्रिया में अवरोध का कारण बनती है। इससे शारीरिक वृद्धि और उत्थान की क्षमता प्रभावित होती है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। प्रोजेरिया में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की मात्रा बढ़ जाती है। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस शरीर के नकारात्मक परिणामों को उत्पन्न करता है और सेल विकारों की वृद्धि को बढ़ावा देता है।
जो प्रोजेरिया के लक्षणों में शामिल हो सकते हैं। अनुवांशिक प्रभाव, अनुवांशिक घटकों और वातावरणिक कारकों के मिश्रण के कारण प्रोजेरिया एक विरासती रोग के रूप में प्रदर्शित हो सकती है। इम्यून सिस्टम की कमजोरी, कुछ प्रोजेरिया में इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है और संक्रमणों और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं के लिए सुरक्षा कारकों की कमी होती है। यह शारीरिक स्वास्थ्य को और अधिक प्रभावित कर सकता है। प्रोजेरिया के लक्षण, बालों का नुकसान। प्रोजेरिया में बालों का नुकसान होता है और व्यक्ति के बाल असामान्य रूप से कमज़ोर हो जाते हैं। यह उन्हें तितली जैसी दिखाई देती है। त्वचा की समस्याएँ, प्रोजेरिया के रोगियों की त्वचा में कई समस्याएँ हो सकती है, जैसे कि रूखापन, छाले, छाती की हड्डी का बाहर निकलना आदि। वृद्धि की मंदता, प्रोजेरिया व्यक्तियों का शारीरिक विकास असामान्य होता है, उनकी ग्रोथ कम होती है और वे आमतौर पर अपनी उम्र से बहुत छोटे दिखते हैं। असामान्य आंतरिक विकास, प्रोजेरिया के रोगियों के आंतरिक अंग भी असामान्य विकास कर सकते हैं, जैसे कि हड्डियों का कमज़ोर होना या अनुपातित विकास होना। संयम हानि, प्रोजेरिया में रोगियों को संयम के नुकसान का सामना करना पड़ता है। वे अपनी शारीरिक क्षमता और गतिविधियों को संपादित करने में परेशानी अनुभव कर सकते हैं। मंगोलियन फीचर्स, प्रोजेरिया के रोगियों में आमतौर पर मंगोलियन फीचर्स देखे जा सकते हैं, जैसे कि असामान्य आँखों का रंग, आँखों का आधा जटिलता, नाक का पतलापन और मुंह का छोटापन। सामान्य समय से पहले बुढ़ापा, प्रोजेरिया में रोगियों को आमतौर पर अपनी उम्र से पहले बूढ़े लोगों के विकास के लक्षण दिखाई देते हैं, जैसे कि झुर्रियाँ, शिथिल त्वचा और शारीरिक कमजोरी। प्रोजेरिया के मुख्य उपचार, गतिशीलता एवं योगाभ्यास। योग और व्यायाम रोगी की शारीरिक गतिशीलता को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। ध्यान, अंग संयम एवं प्राणायाम भी मानसिक स्थिरता को बढ़ा सकते हैं। सही आहार, उपयुक्त आहार लेना रोगी के शारीरिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। पोषक तत्वों से भरपूर आहार, फल, सब्जी, प्रोटीन और हरी पत्तेदार सब्जियां शामिल करें। रेगुलर मेडिकल चेकअप, नियमित चिकित्सा जांच रोगी की स्थिति को निगरानी करने में मदद करती है और संभावित समस्याओं का पता लगाने में सहायता करती है। चिकित्सा समर्थन, समय समय पर दायर किए जाने वाले औषधीय उपचार बाल्यावस्था के अंतराल में होने वाली चिकित्सा समस्याओं को संभालने और अनुशासन बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। प्रतिदिन की देखभाल, स्वस्थ रहने के लिए दिनचर्या में आवश्यक देखभाल शामिल करें। इसमें स्वस्थ होने का अनुशासन, अच्छे संज्ञानात्मक वातावरण और स्वस्थ मनोरंजन के लिए समय निकालना शामिल होता है।
राष्ट्रीय प्रोजेरिया नेटवर्क के साथ जुड़ना प्रोजेरिया से पीड़ित लोगों और उनके परिवारों के लिए राष्ट्रीय प्रोजेरिया नेटवर्क का समर्थन लाभदायक हो सकता है। इससे उन्हें अन्य लोगों से सहयोग और समाधान का मार्ग मिल सकता है। मानसिक समर्थन प्रोजेरिया से पीड़ित व्यक्ति और उनके परिवार के लिए मानसिक समर्थन महत्वपूर्ण है। इसमें परिवार सदस्यों, सामाजिक समुदाय के सहयोग, प्रोफेशनल काउंसलिंग और समर्थन ग्रुप्स का सहारा लेना शामिल होता है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स, लाइक, शेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।